सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ केयर टिप्स को और बेल आइकन को दबाइए हेल्थ और होम रेमेडीज़ की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम migraine विषय के बारे में जानते हैं कि इसके लक्षण क्या होते हैं, कारण क्या होते हैं, बचाव क्या होते हैं, फिर इसका हमें कैसे इलाज करना है। अक्सर देखा गया है कि आजकल migraine से हर कोई पीड़ित है, तो इसको migraine के बारे में आपको समझने के लिए इस पूरे वीडियो को आखिरी तक देखिएगा कि इसके लक्षण, कारण और बचाव क्या हैं। यदि आप migraine से पीड़ित हैं तो आप जानते हैं कि migraine में होने वाला सिर दर्द बहुत तकलीफदायक होता है। migraine एक प्रकार का सिर दर्द है जिसमें सिर के दोनों या एक ओर रुक रुक कर भयानक दर्द होता है। migraine दो घंटे से लेकर कई दिनों तक बना रहता है। migraine सिर दर्द दूसरे सिर दर्द की तुलना में अधिक होता है। migraine मूल रूप से न्यूरोलॉजिकल समस्या है। शरीर में कुछ न्यूरो न्यूरोट्रांसमीटर्स का उत्पादन भी migraine का कारण हो सकता है। migraine के समय दिमाग में रक्त संचार बढ़ जाता है, जिससे व्यक्ति को तेज सिर दर्द होने लगता है। तो इस वीडियो के अंदर हम migraine के लक्षण, migraine के कारण और migraine से बचाव और उसके बाद में आखिर में migraine का परीक्षण कैसे करते हैं वो जानेंगे, कोशिश करेंगे। migraine के लक्षण कुछ इस प्रकार होते हैं। सिर में फड़कता हुआ migraine दर्द ज़्यादातर सिर के एक हिस्से में शुरू होता है। जो लोग migraine के सिर दर्द से पीड़ित हैं वे आमतौर पर नियमित गतिविधियों को करने में असमर्थ होते हैं। आंखों में दर्द, मतली और उल्टी भी अनुभव करते हैं। वे प्रकाश, ध्वनि और गंध परिवर्तन के प्रति अति संवेदनशील हो जाते हैं। दिन भर बेवजह उबासी आना भी migraine का लक्षण है। migraine सिर दर्द से पीड़ित लोगों को ऑरा का अनुभव होता है। उन्हें संवेदना की अस्थायी कमी या पिंस और सुइयां चुभने की भी संभावना महसूस होती है। migraine का दर्द होने पर नींद अच्छे से नहीं आती है, थकान महसूस होती है, लेकिन नींद नहीं आती। थकान महसूस होगी आपको लेकिन नींद नहीं आएगी। migraine के दौरान आंखों में भी भयानक दर्द होता है, पलकें झपकने में भी बहुत जलन होती है। सिर दर्द के साथ मतली, उल्टी आना भी migraine के लक्षण होते हैं। migraine के दौरान मूड में परिवर्तन बहुत तेजी से होता है। कुछ मरीज अचानक बिना किसी के कारण ही बहुत ही उदास महसूस करते हैं और कभी ज्यादा उत्साहित हो जाते हैं। migraine का दर्द होने से पहले कुछ लोगों की खाद्य पदार्थों के लिए लालसा बढ़ जाती है। नियमित गतिविधियों जैसे घूमना, सीढ़ियों पर चढ़ने से migraine का दर्द बदतर भी हो सकता है। migraine में बार-बार मूत्र त्याग की आवश्यकता अनुभव करना भी इसका एक मुख्य लक्षण है। आइए अब जानते हैं migraine के कारण। हार्मोनल परिवर्तन है migraine का एक महत्वपूर्ण कारण। तनाव के कारण होता है migraine, कैफीन के कारण भी हो सकता है migraine की शुरुआत। वातावरण में परिवर्तन है migraine का कारण। पांचवा है शराब का दुष्परिणाम है migraine का सिर दर्द। आइए इनको बारीकी से जानते हैं। हार्मोनल परिवर्तन है migraine का मुख्य कारण। किसी महिला के शरीर में होने वाले मेजर हार्मोनल परिवर्तन migraine सिर दर्द की शुरुआत में योगदान कर सकते हैं। मासिक धर्म, गर्भावस्था और रजोनिवृत्ति जैसे विभिन्न कारणों से एक महिला के शरीर में बहुत सारे हार्मोनल परिवर्तन होते हैं। अस्थिर हार्मोनल स्तर कभी-कभी सिर दर्द का कारण हो सकता है। एक अध्ययन के अनुसार migraine पुरुषों की तुलना में महिलाओं में अधिक प्रभावित करता है, पाया जाता है। अगला है तनाव के कारण होता है migraine. तनाव को migraine सिरदर्द के साथ जोड़ा गया है। तनाव का आपके मस्तिष्क पर सीधा प्रभाव पड़ता है। कभी-कभी मस्तिष्क कुछ पदार्थों को रिलीज करता है जो migraine सिर दर्द पैदा करते हैं। पर्याप्त नींद नहीं मिलना भी migraine का एक कारण माना जाता है। अगला कारण है कैफीन के कारण। यह पाया गया है कि जो लोग कैफीन पर अत्यधिक निर्भर रहते हैं वे बहुत ज़्यादा सिर दर्द का अनुभव करते हैं। जब वे अचानक कैफीन लेना बंद कर देते हैं, कॉफ़ी का अत्यधिक सेवन अचानक से बंद करना भी एक कारण हो सकता है। अगला है वातावरण में परिवर्तन। वातावरण में परिवर्तन भी migraine का एक मुख्य कारण माना जाता है। कभी-कभी अत्यधिक तेज ध्वनि और शोर migraine का सिरदर्द का कारण बन सकता है। स्थिर रोशनी और अधिक बदबू भी गड़बड़ी पैदा कर सकती है। अत्यधिक धूप से भी migraine सिरदर्द हो सकता है। तापमान में परिवर्तन जैसे अत्यधिक गर्मी या अत्यधिक ठंड का मौसम भी migraine का एक मुख्य कारण हो सकता है। शराब का दुष्परिणाम है migraine. धूम्रपान या वाइन का अधिक सेवन भी migraine को पैदा करने के लिए काम कर सकते हैं। आहार भी migraine को ट्रिगर कर सकता है, जैसे मीठे खाद्य पदार्थ, चॉकलेट, बेहद मसालेदार और गर्म भोजन खाने से समस्याएं हो सकती हैं। अब हम जानते हैं migraine से बचाव के उपाय। पूरे विश्व में हर साल अरबों लोग, लाखों लोग migraine के सिरदर्द की समस्या से पीड़ित होते हैं। हालांकि migraine एक बहुत ही सामान्य विकार है, इसका सही कारण और इलाज अभी तक स्थापित नहीं हुआ है। हार्मोनल परिवर्तन, तनाव आदि migraine के सिरदर्द के कारण माने जाते हैं। अपनी जीवन जीवन शैली को ध्यान में रखकर इस समस्या को बड़ी मात्रा में नियंत्रित किया जा सकता है। आज हम आपको कुछ जरूरी बातें बता रहे हैं जिनसे आपको migraine की समस्या में बहुत लाभ होगा। पहला है migraine से बचने का उपाय संतुलित आहार लेना है। दूसरा, migraine के दर्द के इलाज के लिए पर्याप्त नींद लेनी है। तीसरा, migraine की समस्या में एक्सरसाइज करना है। चौथा उपाय है migraine सिर दर्द में अत्यधिक दवा का सेवन ना करें। पांचवा है migraine की समस्याओं के लिए शोर से बचें। तो आइए इनको विस्तार से जानते हैं। migraine से बचने के उपाय, संतुलित आहार का सेवन। यह कई बार देखा गया है कि यदि आप संतुलित आहार का सेवन करते हैं तो migraine के सिर दर्द की समस्या को नियंत्रित कर सकते हैं। हम लोग हमेशा अपने आहार में चॉकलेट, पनीर, सोया उत्पादों, कैफीन, शराब आदि को शामिल करते हैं। अगर आपको migraine की समस्या है तो इनमें से किसी भी आहार का सेवन ना करें। इसके अलावा मैग्नीशियम में समृद्ध हरी पत्तेदार सब्जियों को अपने आहार में शामिल करें। खट्टे फल के सेवन से बचें। ताज़ा पका हुआ खाना ही खाएं और बासी बचे हुए आहार का सेवन बंद कर दें। हाइड्रेटेड रहने के लिए पूरे दिन में कम से कम सात गिलास पानी का सेवन अवश्य करें। कुछ मामलों में कॉफ़ी का सेवन सिर दर्द की समस्या से आराम दिलाने में मदद कर सकता है, लेकिन अगर कॉफ़ी को अपने आहार में शामिल करते हैं तो इससे इसमें मौजूद कैफीन migraine की समस्या को और बढ़ा सकती है। बहुत नमक के साथ तले हुए भोजन के सेवन से बचने की कोशिश करें। अपने आहार में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन बी जैसे पोषक तत्वों का शामिल करें।
शराब के सेवन से बचें क्योंकि यह migraine की समस्या को और बढ़ा सकता है। एक और महत्वपूर्ण बात जिसे आपको ध्यान में रखनी चाहिए, भोजन को कभी भी छोड़ें नहीं। हमेशा निश्चित समय पर ही उचित आहार का सेवन करें और सिर दर्द की संभावना को कम करें। अगला उपाय है, migraine के दर्द के इलाज के लिए पर्याप्त नींद लें। अपना पसंदीदा टीवी सीरियल देखने के लिए रात में जागना migraine की समस्या के लिए अच्छा नहीं है। नींद का अभाव migraine के लिए ट्रिगर के रूप में काम करता है। यह migraine की समस्या को और बढ़ा सकता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए निश्चित समय पर हर दिन पर्याप्त नींद आवश्यक है, पर ज़्यादा सोना भी आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। अगला उपाय है एक्सरसाइज करें। आप जानते हैं कि migraine दर्द के लिए तनाव ट्रिगर के रूप में कार्य करता है। इस समस्या से निजात पाने के लिए एक्सरसाइज बहुत ही अच्छा तरीका है। एक्सरसाइज आप आपके तनाव और नकारात्मक विचार को खत्म करने में मदद करती है। जब वर्कआउट करते हैं तो आपके शरीर से अच्छा हार्मोन निकलता है, जिसके कारण मनोदशा सुधरती है। लोग आपके आंतरिक तनाव को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है। यह मन को आराम दिलाने और तनाव को शांत करने में मदद करता है। अगला उपाय है अत्यधिक दवा का सेवन ना करें। यदि कोई व्यक्ति जो असहनीय दर्द का अनुभव करता है तो उसे दर्द से निजात पाने के लिए दवा की आवश्यकता होती है। इस स्थिति में भी दवा लेने से पहले एक बार सोचना चाहिए। यदि आप दवा का सेवन बहुत ज़्यादा और बार बार कर रहे हैं तो इससे स्थिति बिगड़ सकती है। अपने migraine के उपचार में उपयोग करने वाले दवा के बारे में स्वास्थ्य और उसके हानिकारक परिणाम के बारे में अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य करना चाहिए। अगला है शोर से बचें। यदि आप migraine की समस्या से पीड़ित हैं तो आप शायद उन चीज़ों से बचना चाहिए जो सिरदर्द का कारण बनते हैं। इसके लिए जगमगाती रोशनी, बहुत अधिक शोर और बहुत अधिक सूर्य की रोशनी वाले क्षेत्रों से बचने की कोशिश करनी चाहिए। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि migraine का परीक्षण कैसे करें, इसको हम कैसे जानें कि हमें migraine की प्रॉब्लम है। अगर आपको migraine है या आपके पारिवारिक इतिहास में migraine रहा है तो स्नायु विशेषज्ञ यानी कि न्यूरोलॉजिस्ट आपके migraine का निदान आपके मेडिकल इतिहास, लक्षण, शारीरिक और स्नायविक परीक्षण के अनुसार ही करेंगे। अगर आपकी स्थिति असामान्य और जटिल है या आपका दर्द एकदम आपके अपने आप बढ़ जाता है तो डॉक्टर आपको परीक्षण कराने की सलाह देंगे, जिससे कि वे आपके होने वाले दर्द के संभावित कारणों का पता लगा सकें। पहला है खून की जांच, ब्लड टेस्ट। डॉक्टर आपको खून की जांच कराने के लिए कह सकते हैं, जिसमें निम्नलिखित कारणों के बारे में जांच की जाएगी, जिसमें आप देखेंगे कि रक्त कोशिकाओं से संबंधित कोई दिक्कत, रीढ़ की हड्डी या दिमाग में संक्रमण, आपके शरीर में विषाक्त पदार्थों का स्तर, मैग्नेटिक रेजिस्टेंस इमेजिंग एमआरआई कराएंगे वो। मैग्नेटिक रेजिस्टेंस इमेजिंग से डॉक्टर निम्नलिखित स्थिति का पता लगाने की कोशिश करेंगे। ट्यूमर, स्ट्रोक, दिमाग में खून बहना, संक्रमण, दिमागी और तंत्रिका तंत्र की स्थिति। सीटी स्कैन, सीटी स्कैन से डॉक्टर पता लगाने की कोशिश करेंगे ट्यूमर, संक्रमण, मस्तिष्क को कोई क्षति, मस्तिष्क में रक्तस्राव, अन्य संभावित चिकित्सा समस्या। स्पाइनल टैप, रीढ़ की हड्डी में से तरल पदार्थ इकट्ठा करके उसे जांचना। यदि डॉक्टर को संक्रमण, मस्तिष्क में खून बहने या अन्य गंभीर स्थिति का संदेह हो तो डॉक्टर आपको स्पाइनल टैप कराने का सुझाव दे सकते हैं। इस प्रक्रिया में मस्तिष्क में तरल पदार्थ का एक सैंपल निकालने के लिए नीचे हिस्से में दो कोशिकाओं को यानी वर्टेब्रल को के बीच एक पतली सुई डाली जाती है। इस तरल पदार्थ की जांच फिर एक लैब में की जाती है। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि migraine का एक घरेलू उपाय, घरेलू नुस्खे के बारे में जानते हैं कि किस तरह से हम migraine का इलाज घर पे कर सकते हैं। सबसे पहला है सेब का सिरका। न्यूट्रिशन पावर हाउस होने के कारण सेब का सिरका migraine को कम करने में मदद करता है। साथ ही यह डिटॉक्सिफिकेशन को बढ़ाता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करता है, हड्डियों के दर्द को कम करता है, मोटापा कम करता है और कब्ज में राहत देता है। एक बड़ी चम्मच ऑर्गेनिक सेब के सिरके को एक गिलास पानी में घोलें। अब ऊपर से एक चम्मच शहद मिला लें। migraine को रोकने और ठीक करने के लिए इसका रोज सेवन करें। आप धीरे धीरे सेब के सिरके की मात्रा को और बढ़ा सकते हैं। जब भी आपको लगे कि आपका migraine का अटैक आने वाला है तो सेब के सिरके की मात्रा भी दो बड़ी चम्मच कर दें। आइस पैक, टेंशन और migraine के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आइस पैक का इस्तेमाल सबसे प्रचलित और काफी कारगर घरेलू नुस्खा है। यह त्वचा को सुन्न कर देता है, जिससे दर्द का अनुभव कम हो जाता है। एक साफ टॉवल में कुछ बर्फ के टुकड़े बांधकर अपने माथे, सर और गर्दन के पीछे के हिस्से पर 10-15 मिनट के लिए रखें। जरूरत पड़ने पर इसे दोबारा करें। आप एक-एक करके गीला, गर्म और ठंडा कपड़ा माथे पर 15-15 मिनट के लिए रख सकते हैं। यह भी migraine के दर्द को कम करने में काफ़ी सहायक सहायक नुस्खा है। अच्छे रिजल्ट पाने के लिए पानी में लेवेंडर ऑयल या पेपरमिंट ऑयल को मिलाकर इस्तेमाल करें। पेपरमिंट पेपरमिंट में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो तंत्रिकाओं यानी कि नर्व नर्व्स को शांत करने में मदद करती हैं। साथ ही इसके anti spasmodic and calming effect भी होते हैं। 2008 में इंटरनेशनल जर्नल ऑफ न्यूरोसाइंस में पब्लिश हुई एक स्टडी के अनुसार पेपरमिंट की खुशबू शरीर में सिर दर्द से राहत प्रदान करने वाला अनुभव प्रदान करती है। रोज एक कप शहद के साथ बनी पेपरमिंट टी का उपयोग करें। इसके नियमित सेवन से आपको migraine की समस्या से निजात मिल जाएगी। आप अपने माथे की पेपरमिंट ऑयल से मालिश भी कर सकते हैं। दो तीन पेपरमिंट ऑयल की बूंदों को माथे पर डालकर मालिश करें। आप इसमें लेवेंडर ऑयल मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मालिश करने के बाद 20-30 मिनट के लिए ऑयल को लगा रहने दें। ऐसा दिन में तीन चार बार करें। लाल मिर्च, कैन पेपर। लाल मिर्च migraine को ठीक करने के लिए काफ़ी कारगर घरेलू इलाज होती है, क्योंकि यह ब्लड सर्कुलेशन को स्टिमुलेट करके इसके फ्लो को बढ़ाती है। साथ ही इसमें कैप्साइसिन नामक कंपाउंड होता है जो नेचुरल दर्द निवारक पेन किलर की तरह काम करता है। एक कप गर्म पानी में एक चम्मच लाल मिर्च मिलाएं। वैकल्पिक रूप से स्वाद बढ़ाने के लिए आप इसमें नींबू का रस और शहद भी मिला सकते हैं। अब इस टी का सेवन करें। कैमोमाइल टी। कैमोमाइल में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी स्मोडिक और सूथिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो migraine से राहत देने में मदद करती हैं। कैमोमाइल टी का नियमित सेवन करने से migraine होने की संभावना भी कम हो जाती है। migraine को ठीक करने के लिए जर्मन कैमोमाइल सबसे अधिक फायदेमंद होती है, इसलिए बाजार में खरीदते समय जर्मन कैमोमाइल लेवल वाली खरीदें। दो तीन चम्मच कैमोमाइल को एक कप गर्म पानी में डालकर दस पाँच दस मिनट के लिए उबालें। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और शहद भी मिला सकते हैं। अब इस चाय को छान कर पिए। इसका सेवन दिन में दो या तीन बार करें। अदरक। 2013 में साइटोथेरेपी रिसर्च में पब्लिश हुई एक रिसर्च के अनुसार अदरक सामान्य migraine के इलाज में काफ़ी अहम भूमिका निभा सकता है। अदरक प्रोस्टाग्लैंडिन्स को ब्लॉक करता है और प्रोस्टाग्लैंडिन्स के एक प्रकार के केमिकल होते हैं जो मांसपेशी संकुचन को बढ़ाते हैं, हार्मोन को प्रभावित करते हैं और दिमाग के रक्त कणों में इन्फ्लेमेशन को नियंत्रित करते हैं। अदरक की चाय का दिन में दो तीन बार सेवन करें या फिर कच्चे अदरक को स्लाइस स्लाइस में काट कर चबाएं, यह भी जी मचलने और अपच को ठीक करेगा। अगला है मसाज। सिर की मालिश करने से भी migraine के दर्द को कम करने में सहायता मिलती है, क्योंकि यह दर्द के सिग्नल को दिमाग तक जाने से रोकती है। यह सेरोटोनिक एक्टिविटी को बढ़ा देती है और कुछ सेरोटिक नेप्टन्स को स्टिमुलेट करती है। इससे migraine के लक्षण और आवृत्ति में कमी आती है। अपने दोनों हाथों की शुरू की उंगलियों से अपने सिर की धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में मालिश करें। हमारे सिर में तीन जगह प्रेशर पॉइंट्स होते हैं जिन जिनको ठीक से दबाने पर दर्द में काफ़ी राहत मिलती है। वह तीन प्रेशर पॉइंट्स हैं खोपड़ी के नीचे का आधार, माथे के बीच में, आईब्रोज के बीच में और आंखों के कोनों में। आप मालिश के लिए ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दो चम्मच तिल के तेल को गर्म करें और ऊपर से डेढ़ डेढ़ चम्मच दालचीनी और इलायची का पाउडर डालकर पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को अपने माथे पर लगाकर मालिश करें। फिर कुछ घंटों के लिए इसे लगा रहने दें और फिर धो लें। नियमित मालिश करने से migraine की आवृत्ति में कमी आती है। सेब। migraine के शुरुआती लक्षण दिखने पर एक सेब का सेवन भी काफ़ी लाभ देता है। साथ ही शोधों से पता चला है कि हरे सेब की खुशबू से migraine की गंभीरता और आवृत्ति में कमी आती है। अगला है कॉफ़ी। एक कप कॉफ़ी का सेवन भी migraine के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। इसमें कैफीन होती है जो migraine पैदा करने वाले कुछ रिसेप्टर्स को ब्लॉक करता है। अच्छा रिजल्ट पाने के लिए कॉफ़ी में कुछ बूंदें नींबू के रस की डालकर सेवन करें। कुछ चेतावनी वाली बातें हैं। कुछ लोगों में कैफीन migraine को शुरू कर दे कर सकता है। साथ ही अत्यधिक कैफीन के सेवन से उल्टा असर हो सकता है और आपकी स्थिति और ज़्यादा बिगड़ सकती है। इसलिए कॉफ़ी का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। तो।